नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल. मैं हूं मनीषा। आज मैं आपको सोमवती अमावस्या के बारे में बताऊंगी, उसके पूजन विधि और उसको व्रत करने से हमें क्या फल मिलता है और हमें इसे किस तरह करना चाहिए और किस दिन करें कि हमें इसका विशेष लाभ मिले। और दोस्तों, जो 2019 4 फरवरी को सोमवती अमावस्या पड़ रही है, यह बहुत ही विशेष है। इसके पहले मैंने और भी वीडियो में आपको जानकारी दी है, हम डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे देंगे, आप चेकआउट अवश्य करिएगा। और दोस्तों, इसमें मैं आपको व्रत की पूजन विधि और इस व्रत के क्या नियम होते हैं वो सार, सारी जानकारी हम विस्तार से जानेंगे। दोस्तों, वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, इसके लिए माफ करिएगा क्योंकि पूरी जानकारी देना हमारा फर्ज है। आधी अधूरी जानकारी से आपको परेशानी हो सकती है। तो चलिए हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस करें, उसके बाद जब बेल आएगी उसे प्रेस करना बहुत ही आवश्यक है। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। हिंदू मान्यता के अनुसार अमावस्या तिथि का बहुत बड़ा महत्व होता है और हर महीने एक अमावस्या पड़ती है। इस तरह से पूरे वर्ष में बारह अमावस्या हो जाती है, पर जो अमावस्या सोमवार के दिन पड़ जाती है उसे सोमवती अमावस्या के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, इस बार की सोमवती अमावस्या 4 फरवरी को मनाई जाएगी, जो कि 2019 की पहली सोमवती अमावस्या है। इस दिन मौनी अमावस्या भी है, क्योंकि माघ महीने की अमावस्या को मौनी अमावस्या बोलते हैं। तो ये डबल हो जा रही है, इसका फल जो है दोगुना हो जा रहा है और बहुत सारे ऐसे इसमें विशेष संयोग बैठ रहे हैं जो कि इकहत्तर वर्षों बाद ऐसा शुभ मुहूर्त आया है। इसलिए इस बार की सोमवती अमावस्या बहुत ही खास और हमारे लिए शुभकारी है। इस दिन किया गया व्रत पूजा एक हजार गायों के दान करने जितना फल हमें प्राप्त होगा। हम इसकी पूजा विधि जानते हैं और इस व्रत को हमें कौन और कैसे कर सकता है। दोस्तों, इस व्रत को सुहागन स्त्रियां कर सकती हैं। इस व्रत को करने से हमें सौभाग्य की प्राप्ति होती है और संतान संबंधी या परिवार संबंधी आपको किसी भी तरह की परेशानी है वो सारी दूर होती है, क्योंकि इस दिन पीपल के वृक्ष के पूजन करने का महत्व बताया जाता है। तो पीपल के वृक्ष में ब्रह्मा, विष्णु, महेश आदि देवताओं का पूजन एक साथ हो जाता है, उनका वास होता है। सोमवती अमावस्या के दिन पीपल के वृक्ष का परिक्रमा किया जाता है, जो कि कच्चे सूत से किया जाता है। इसका वर्णन स्कंद पुराण में मिलता है। पीपल के जड़ में ब्रह्मा का वास होता है और तने में शिव जी का होता है और सिर पर यानी ऊपरी हिस्से में विष्णु जी का वास होता है। और ऐसा माना जाता है जहाँ पे विष्णु भगवान होते हैं माता लक्ष्मी स्वयं विराजमान हो जाती हैं।
तो इस तरीके से पत्तियों में माता लक्ष्मी का वास माना जाता है। तो आपने एक साथ यदि पीपल के वृक्ष की पूजा करी है तो एक साथ इतने देवताओं के पूजन का अवसर मिलता है और उनका आशीर्वाद भी प्रदान होता है। की पूजा के लिए आपको विशेष जो सामग्री लेनी है वो मैं बता रही हूँ और साधारण सी जो सारी चीजें आपको थाली में लेनी है वो भी आप जान लीजिए। सबसे पहले तो एक थाली में आप धूप, दीप, नैवेद्य, फल, ये सारी चीजें इकट्ठा कर लें। और माता लक्ष्मी का व्रत है तो सुहाग की चीजें लेना अति आवश्यक है, जो आपसे बन पड़ता है आप सुहाग की चीजें ले लीजिए। और जल जो आप इसमें जल चढ़ाएंगे वो विशेष होता है क्योंकि हम ब्रह्मा जी के लिए जल चढ़ाते हैं, जड़ों में जल चढ़ाया जाता है, तो कच्ची लस्सी का जल चढ़ाना विशेष होता है। कच्ची लस्सी के लिए दोस्तों आपको एक भाग दूध और तीन भाग जल, शुद्ध जल को मिश्रित करके एक कच्ची लस्सी तैयार किया जाता है। उसको हम विष्णु ब्रह्मा जी के लिए जल में अर्पित करते हैं और जो कच्चा सूत होता है उसको तने में लपेट के चारों तरफ परिक्रमा की जाती है। और परिक्रमा करते समय आपको कुछ हाथ में फल या सूखे मेवे, अन्न आदि लेना पड़ता है, जिसकी मात्रा भी 108 होनी चाहिए क्योंकि हम परिक्रमा जो करते हैं 108 बार किया जाता है। इस तरीके से आप परिक्रमा करने के लिए कच्चे सूत का भी इस्तेमाल किया जाता है। और आप जब भी परिक्रमा करें तो मन में स्मरण भगवान का किया जाता है और हर बार परिक्रमा के साथ में आपको उस चीजों का वहां पे रखा जाता है। गर्मियों के दिन में तो पंखा, घड़ा, जल आदि भी लोग दान करते हैं। अभी सर्दियों का मौसम है तो आप इसके लिए ऊनी वस्त्र भी ले सकते हैं, कंबल भी ले सकते हैं। अपनी यथाशक्ति अनुसार आप किसी भी चीज का दान करें। दान करने का विशेष फल माना जाता है। तो इस तरीके से आप परिक्रमा करें और भगवान की पूजन अर्चन करें, धूप दीप दिखाएं, उन्हें नैवेद्य यानी कि भोग लगाएं। उसके बाद आप प्रणाम करें। प्रणाम करने के बाद अपनी मनोकामना अवश्य बोलें। इस तरीके से आप पीपल के वृक्ष का पूजन करें और उस दिन उपवास रखने का भी बहुत ही महत्व होता है। दोस्तों उपवास में आप मीठा अन्न खा के रह सकते हैं, यानी कि उस दिन नमक खाने का विधान नहीं होता है। आप एक अन्न ग्रहण करें, फल ग्रहण करें, जल भी ग्रहण कर सकते हैं, लेकिन नमक और तेल का सेवन नहीं किया जाता है। और दोस्तों एक विशेष बात है, इनके पूजन में जब हम शिव भगवान का पूजन करते हैं तो उसमें हल्दी का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, क्योंकि शिव जी को हल्दी अर्पित नहीं की जाती है। तो आप इस बात का ध्यान रखें। और दीपक इनके लिए विशेष हम जलाएंगे, जो दीपक हम जलाएंगे उसमें आपको कच्ची सूत का इस्तेमाल करना होता है और घी का दीपक लगाने का विधान है, क्योंकि हम सुख समृद्धि धन के लिए करते हैं तो इसमें शिव जी को घी का दीपक अर्पित करने का विधान है। और जो कच्चा सूत है उसे आप लंबाई में 108 टुकड़े में बांट लीजिए। 108 टुकड़े का जो धागा होगा उसे एक सार कर लीजिए। उसके बाद उसमें आप दीपक यानी घी डाल के दीपक जलाएं और आप अपनी मनोकामना बोले। ये एक विशेष प्रकार का दीपक आप प्रज्वलित करेंगे जिससे आपको विशेष फल की प्राप्ति होगी। और स्नान के लिए आप संगम तट पे जा सकते हैं, जहाँ पे गंगा यमुना नदियां यानी कि जो प्रयाग में कुंभ का आयोजन हुआ है दोस्तों, मौनी अमावस्या के दिन संगम नदी में स्नान करने का विशेष फल होता है। तो आप सर्वप्रथम गंगा स्नान करें। अगर आपके आसपास गंगा नहीं है तो आप अपने घर पे भी शुद्ध नदियों के जल का इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों एक विधान और है, इस दिन तुलसी की प्रदक्षिणा करने का भी बहुत बड़ा महत्व होता है। यदि आप पीपल के पेड़ में ये सारी चीजें करने में असमर्थ हैं, आपको किसी प्रकार की परेशानी है, तो आप अपनी सुविधा अनुसार अपने घर के गमले में यानी कि जो आपने तुलसी का पौधा लगाया है उसमें भी इस तरीके से पूजन विधि करके और 108 बारी परिक्रमा कर सकते हैं और अपनी मनोकामनाएं बोल सकते हैं। दोस्तों आपकी भावना ज्यादा मायने रखती है कि आप किस भावना से पूजन अर्चन कर रहे हैं। ऐसा माना जाता है कि तुलसी के पौधे में के जड़ों में भी ब्रह्मा जी का निवास होता है, विष्णु जी का निवास होता है और माता लक्ष्मी का भी निवास होता है। तो इस तरीके से आपको जैसे सुविधा मिले आप इस दिन को जाया ना करें, पूजन अवश्य करें और सौभाग्य की प्राप्ति करें। तो ये थी हमारी जानकारी। यदि आपको हमारी वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें और डिस्क्रिप्शन अवश्य चेक किया करिए। Thank you.